हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Sbg Channel में। तो दोस्तों, इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं MP Board Class 12th के बारे में। दोस्तों, क्लास 12th के बारे में डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप सभी को पता है कि इस बार क्या है, लॉकडाउन की वजह से सभी सब्जेक्ट के एग्जाम कराना संभव नहीं है। तो इसी वजह से मंडल के द्वारा एक निर्णय लिया गया है और उस निर्णय में बोला गया है कि जो मेन सब्जेक्ट होते हैं, जो हायर एजुकेशन के लिए आवश्यक होते हैं, उन्हीं मेन सब्जेक्ट के आपके एग्ज़ाम कराए जा पाएंगे। और वो कौन सी एग्ज़ाम है, वो कौन सा सब्जेक्ट है जो कि आपको मेन कैटेगरी के अंदर रखा गया है, उन सब्जेक्ट का जो कि हम नाम जानेंगे। और टोटल इन्होंने मंडल के द्वारा चौदह सब्जेक्ट ऐसे हैं जो कि मेन कैटेगरी के अंदर रखे गए हैं। और हम देखने वाले हैं कि आपका जो एग्ज़ाम है, आपका वो सब्जेक्ट है, आपका सब्जेक्ट जो कि मेन कैटेगरी के अंदर रखा गया है या नहीं रखा गया है, वो हम इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे। तो जो भी चैनल पहले बार विजिट कर रहे हैं, रिक्वेस्ट करूँगा चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना है, साथ ही बेल आइकन को दबा लेना है। चलिए दोस्तों, वीडियो करते हैं शुरू। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैं आपको थ्री डी डायग्राम की मदद से समझाने की कोशिश करूंगा, आप अच्छे से समझ जाएंगे। अगर मैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करता तो शायद आपको नहीं समझ में आता। तो मैं आपको एक थ्री डी डायग्राम की मदद से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं दोस्तों कि आपके जो मेन सब्जेक्ट के एग्जाम है कौन-कौन से कराए जाएंगे और किस सब्जेक्ट को मेन सब्जेक्ट की कैटेगरी में रखा गया है। इसमें हम इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों के बारे में बात करेंगे, क्योंकि जो इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम के जो एग्ज़ाम है सेम रहने वाले हैं। ओके, तो सबसे पहला जो एग्ज़ाम रखा गया है आपको मेन कैटेगरी के अंदर बायोलॉजी। इसका क्या मतलब है दोस्तों? इसका ये मतलब है दोस्तों कि 12th क्लास में दोस्तों, दोस्तों 12th क्लास में हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम में बायोलॉजी का जो एग्ज़ाम है वो कराया जाएगा। जो मंडल के द्वारा निर्णय लिया गया है कि जो मेन सब्जेक्ट होते हैं दोस्तों, उन्हीं मेन सब्जेक्ट के एग्ज़ाम कराए जाएंगे, सभी सब्जेक्ट के जो कि एग्ज़ाम नहीं कराए जाएंगे। अब हम देखेंगे कि मेन सब्जेक्ट कौन-कौन से हैं और कौन-कौन से सब्जेक्ट के जो कि एग्ज़ाम कंडक्ट होने वाले हैं। जब भी लॉकडाउन खुल जाएगा उसके 10 दिन बाद जो कि आपके एग्ज़ाम, इन सब्जेक्ट के एग्ज़ाम स्टार्ट होना शुरू हो जाएंगे। जब भी लॉकडाउन खुलेगा, मंडल ने बोला है जब भी हमारा लॉकडाउन खुलता है, यानी कि 14 अप्रैल को अगर लॉकडाउन खुलता है तो उसके 10 दिन बाद यानी कि 25 अप्रैल से आपके एग्ज़ाम कंडक्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं हम एक एक करके कौन-कौन से सब्जेक्टों की रख, रखे गए हैं। हमने सबसे पहले बायोलॉजी सब्जेक्ट को देख लिया, जो कि बायोलॉजी सब्जेक्ट, जो भी बायोलॉजी वाले हैं उनका जो बायोलॉजी सब्जेक्ट का जो एग्ज़ाम नहीं हुआ है वो एग्ज़ाम जो कि कराया जाएगा। नंबर 2 पे मैथमेटिक्स, अभी मैथ का जो कि एग्ज़ाम कराया नहीं गया है, मैथ का एग्ज़ाम हुआ नहीं है दोस्तों, क्योंकि 19 मार्च के बाद में लॉकडाउन लग गया था और इसके कारण जो कि मैथ का जो कि एग्ज़ाम नहीं हुआ है। इसके बाद में दोस्तों केमिस्ट्री, और केमिस्ट्री का भी जो कि अभी एग्ज़ाम नहीं कराया गया है। तो जो तीन सब्जेक्ट को मेन कैटेगरी के अंदर रखा गया है, यानी कि तीन सब्जेक्ट के, के एग्ज़ाम कराए जाने हैं। मैथ का कराया जाना है, केमिस्ट्री का कराया जाना है, बायोलॉजी का भी कराया जाना है, क्योंकि तीन सब्जेक्ट ऐसे हैं दोस्तों जो कि मेन सब्जेक्ट होते हैं। अगर किसी भी हम 12th के बाद में जो किसी भी कॉलेज में जाते हैं तो इन सब्जेक्ट को ध्यान में रखकर ही हमारी जो कि कॉलेज में एडमिशन देते हैं कॉलेज वाले, है ना। तो इन्हीं सब्जेक्ट की वजह से हम जो कि फेल हो जाते हैं, तो आगे जो कि हमें तो जो कि कॉलेज में एडमिशन लेते टाइम पे बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। इकोनॉमिक्स फोर नंबर पर जो इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट इन्होंने भी लिया है, इकोनॉमिक्स का जो कि एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा लॉकडाउन के बाद में। ज्योग्राफी का भी जो कि एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा, जैसे आपका लॉकडाउन खुलता है उसके दस दिन के बाद जो कि मंडल ने बता दिया, दस जैसी दस दिन के बाद यानी कि चौदह अप्रैल को लॉकडाउन ओपन होता है, पंद्रह अप्रैल से वर्क ऑफिस स्टार्ट हो जाएगा और दस दिन बाद यानी कि पच्चीस अप्रैल से आपके एग्जाम कंडक्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे। इसके बाद पॉलिटिकल साइंस, पॉलिटिकल साइंस का भी आपका एग्जाम कराया जाना है दोस्तों। दोस्तों आप बोलोगे कि जो मैं आपको ये सब्जेक्ट कहाँ से बता रहा हूँ दोस्तों, तो दोस्तों जो मैं आपको सब्जेक्ट बता रहा हूँ इसका ऑफिशियल वेबसाइट है M P B S C. M P B S C official website पर एक नोटिफिकेशन अपलोड कर दिया गया है। उस नोटिफिकेशन में आपको सब्जेक्ट क्लियरफाई कर दिए गए हैं। अगर मैं आपको उस नोटिफिकेशन के माध्यम से समझाने की कोशिश करता तो शायद आपको नहीं समझ में आता, इसलिए मैं आपको थ्री डी डायग्राम के माध्यम से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ओके दोस्तों, इसके बाद में हम बात करते हैं कि हमारा जो एग्जाम है दोस्तों, छः सब्जेक्ट के आपके एग्जाम समझ में आ गए होंगे। इसके बाद में दोस्तों हम बात करते हैं बुक कीपिंग एंड अकाउंटेंसी, जिन्होंने भी ये सब्जेक्ट लिया उसका ये एग्जाम कराया जाना है बुक कीपिंग एंड अकाउंटेंसी का दोस्तों। इसके बाद बिजनेस इकोनॉमिक्स, जिन्होंने भी बिजनेस इकोनॉमिक्स का सब्जेक्ट लिया है वो बिजनेस इकोनॉमिक्स वाला जो कि एग्जाम कराया जाएगा ट्वेल्थ क्लास के अंदर। दोस्तों हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए है दोस्तों। दोस्तों छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा यार, वीडियो को लाइक नहीं किया अभी लाइक जरूर कर देना, चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर देना है पहली बार विजिट कर रहे हो तो, और बेल आइकन को भी दबा लेना अगर आपने बेल आइकन नहीं दबा लिया, जिससे हमारे जो हर नोटिफिकेशन आपको सबसे मिलता पहले आ जाएगा जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा ट्वेल्थ क्लास से रिलेटेड। इसके बाद में दोस्तों animal husbandry, milk trade and poultry farming and fishery, अगर जिन्होंने भी ये सब्जेक्ट लिया है दोस्तों एजी के अंदर आता है शायद ये सब्जेक्ट, और आपने ये सब्जेक्ट लिया है तो आपका इस सब्जेक्ट का भी जो कि एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। इसके बाद में दोस्तों क्रॉप प्रोडक्शन एंड हॉर्टिकल्चर, इसका भी जो कि आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। इसके बाद में हम देख लेते हैं स्टिल लाइफ एंड डिजाइन, इस सब्जेक्ट का भी जो कि आपका एग्जाम कराया जाएगा। अभी इस सब्जेक्ट का जो कि एग्जाम नहीं कंडक्ट कराया जा गया है, 19 मार्च के बाद ही एग्जाम होने थे, लेकिन 19 मार्च को क्या है हमारा जो कि लॉकडाउन घोषित कर दिया गया था, इस वजह से जो कि हमारे एग्जाम एक भी कंडक्ट नहीं कराए गए हैं दोस्तों। इसके बाद में हम बात करते हैं कि history of Indian art, history of Indian art हमारा ये सब्जेक्ट है, इसका भी जो कि एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा अभी। इसके बाद में एलिमेंट ऑफ साइंस, और लास्ट हमारा सब्जेक्ट है एटोनॉमी, साइकोलॉजी एंड हेल्थ। तो हमारे ये टोटल टोटल दोस्तों चौदह सब्जेक्ट हैं जो कि मेन कैटेगरी के अंदर रखे गए हैं। नंबर एक पर biology, mathematics, chemistry, economic, geography, political science, book keeping and accountancy, business economics, animal husbandry and milk trade, poultry farming and fishery, crop production and horticulture, still life and design, history of Indian art, element element of science और एनाटॉमी, साइकोलॉजी एंड हेल्थ। तो ये टोटल हमारे चौदह सब्जेक्ट हैं, चौदह सब्जेक्ट के जो कि हमारे एग्जाम कराए जाएंगे दोस्तों। और दोस्तों ये चौदह सब्जेक्ट हैं जो कि मेन कैटेगरी के अंदर रखे गए हैं, जो 12th class में जैसा कि नोटिस में बताया गया था, जो आपके सभी सब्जेक्ट के एग्जाम कंडक्ट कराए ना जाना जो कि मुश्किल है। इस वजह से जो कि 12th के बाद जब कोई भी स्टूडेंट जो कॉलेज में एडमिशन लेता है, कॉलेज में एडमिशन लेते टाइम पर जो सब्जेक्ट की आवश्यकता होती है ओनली उन्हीं सब्जेक्ट के जो कि एग्जाम कराए जाएंगे। जैसा कि आप सभी को पता है, इन सब सब्जेक्टों की जो कि कॉलेज में एडमिशन लेते टाइम हमको बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है, तो इन्हीं सब्जेक्ट के जो कि एग्जाम कराए जाएंगे। ओके दोस्तों, अच्छा समझ में आ गया होगा। टोटल चौदह सब्जेक्ट हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जिससे क्या है आपको अच्छी समझ में आ जाएगा। दोस्तों आप इसका एक स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए और सभी जगह इस स्क्रीन को शॉट को जो कि शेयर भी कर दीजिए। दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने मुझे जो कि Instagram पर फॉलो नहीं किया है तो मुझे Instagram पर ज़रूर फॉलो कर लेना है। और जो भी आपके डाउट होते हैं तो मुझे Instagram पर मैसेज करके आप बता सकते हैं, मैं आपको Instagram पर आपके सारे डाउट को क्लियर करने की कोशिश ज़रूर करूँगा। दोस्तों यार चैनल को Subscribe कर लेना है, जो भी चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं, और लाइक जरूर कर देना है वीडियो को, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। ओके दोस्तों, तो चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं समाप्त और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बाय।